120 साल की उम्र में रुखसत हुए हजरत maulana Abdul Gani कश्मीरी, आखिरी जियारत के लिए पहुंचे लाखों लोग। जी हां, इस्लामिक क्षेत्र की बड़ी शख्सियत हजरत मुफ्ती अब्दुल गनी कश्मीरी का लंबी बीमारी के चलते इंतकाल हो गया। उनके सहयोगी मौलवी बशीर ने बताया कि वे एक ऐसी शख्सियत थे जिनकी जियारत करने के लिए लोग देश के हर कोने से आते थे। मिर्जापुर के गांव मगनपुर स्थित दारुल उलूम निज़ामिया के संस्थापक एवं कई प्रदेशों में लोगों के दिलों में अपनी विशेष पहचान बनाए हुए थे। बीमारी के बावजूद बड़ी संख्या में लोग जियारत के लिए व उनके आशीर्वाद लेने के लिए दूर दूर से रोज़ाना मदरसे में आते थे। गुरुवार दस बजकर दस मिनट पर हजरत मुफ्ती अब्दुल गनी का सहारनपुर के एक अस्पताल में इलाज के दौरान इंतकाल हो गया। इनके इंतकाल की खबर पर यूपी के अलावा हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड आदि प्रदेशों से भी लोग उनकी जियारत करने को मदरसे पहुंचे। हजरत maulana Abdul Gani कश्मीरी की जियारत करने के लिए लाखों की संख्या में जनसैलाब उमड़ पड़ा। लोगों की भीड़ जुटी। वहीं लाउडस्पीकर के माध्यम से लोगों को व्यवस्था बनाने रखने के लिए आदेश दिए जा रहे थे। इस दौरान उमड़ा जनसैलाब हजरत के जनाजे को कंधा देने के लिए बेताब था। वहीं हजरत की नमाज ए जनाजा में थाना मिर्जापुर प्रभारी इंस्पेक्टर पीयूष दीक्षित पीएससी बल के साथ तैनात रहे। इतना ही नहीं, हजरत मौलाना मुफ्ती अब्दुल गनी कश्मीरी के इंतकाल की खबर सुनकर आम लोगों के साथ साथ राजनीतिक लोग भी पहुंचे। अभी के लिए बस इतना ही। अगर चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।